अध्याय ग्यारह। कारक। कारक का अर्थ है क्रिया को करने वाला। क्रिया को संपन्न करने में जो संज्ञा आदि शब्द संलग्न होते हैं, वे अलग अलग प्रकार की भूमिकाओं के अनुसार अलग अलग वाक्य में दिखाई पड़ते हैं। निम्नलिखित वाक्यों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। एक, सचिन ने केला खाया। दो, राहुल ने रवि को पीटा। तीन, गरिमा चाकू से फल काटती है। चार, राम बच्चों के लिए खिलौने लाया। पाँच, पेड़ से पत्ते गिरते हैं। छह, राम के चाचाजी आ रहे हैं। सात, थैले में फल है। आठ, अरे मोहन तुम कहाँ जा रहे हो? उपर्युक्त वाक्यों में एक, केला किसने खाया सचिन ने। दो, राहुल ने किसको पीटा रवि को। तीन, गरिमा ने फल किससे काटा चाकू से। चार, राम किसके लिए खिलौने लाया बच्चों के लिए। पाँच, पत्ते किससे गिरते हैं पेड़ से। छह, कौन आ रहा है राम के चाचाजी। सात, फल कहाँ है थैले में। आठ, किसे पुकारा जा रहा है मोहन को। इन सभी वाक्यों में संज्ञा पदों का क्रियापदों के साथ निश्चित संबंध है। यह संबंध ही कारक है। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध क्रिया के साथ जाना जाए, उसे कारक कहते हैं। कारक के भेद। कारक के आठ भेद माने जाते हैं। एक, कर्ता कारक। दो, कर्म कारक। तीन, करण कारक। चार, संप्रदान कारक। पाँच, अपादान कारक। छह, अधिकरण कारक। सात, संबंध कारक। आठ, संबोधन कारक। आइए अब इनको विस्तार पूर्वक समझ लें। कर्ता कारक ने किसी भी क्रिया को करने वाला कर्ता होता है। प्रत्येक क्रिया के साथ कर्ता अवश्य होता है। बिना कर्ता के क्रिया हो ही नहीं सकती। जैसे गीता खाना पका रही है, निहारिका ने कहानी लिखी, राम चला गया। वाक्यों में गीता, निहारिका और राम करता है। जब सकर्मक क्रिया भूतकाल में हो तब कर्ता के साथ ने परसर्ग का प्रयोग होता है। निम्नलिखित स्थितियों में ने परसर्ग कारक चिन्ह का प्रयोग नहीं होता। वर्तमान काल की सकर्मक क्रिया के साथ मैं पुस्तक पढ़ता हूँ। भूतकाल की अकर्मक क्रिया के साथ वह चला गया। दो, कर्मकारक को वाक्य में जिस संज्ञा सर्वनाम पर क्रिया का फल या प्रभाव पड़ता है और जिसकी अपेक्षा क्रिया करती है, उसे कर्मकारक कहते हैं। कर्मकारक के साथ को परसर्ग का प्रयोग किया जाता है, पर कई अवस्थाओं में इस परसर्ग का प्रयोग नहीं भी होता। को परसर्ग का प्रयोग प्रायः प्राणीवाचक संज्ञा के साथ होता है। राजेश ने मोहन को बुलाया। किसको बुलाया? मोहन को। परसर्ग को। वह पुस्तक पढ़ रहा है। क्या पढ़ रहा है? पुस्तक। परसर्ग रहित वाक्य में कर्म की पहचान करने के लिए क्या अथवा किसको लगाकर प्रश्न करने पर जो उत्तर मिलता है, वही कर्मकारक होता है। जब वाक्य में दो कर्म हो, मुख्य और गौण कर्म, तब को का प्रयोग गौण कर्म के साथ होता है। जैसे मैंने राम को पत्र लिखा, राम को गौण कर्म, पत्र मुख्य कर्म है। तीन, करण कारक से के द्वारा। करण का अर्थ है साधन या माध्यम, जिसकी सहायता से क्रिया संपन्न हो वह संज्ञा सर्वनाम करण कारक होता है। इसके विभक्ति चिन्ह परसर्ग है से के द्वारा। मैं पेन से चिट्ठी लिखता हूँ। गीता ने चाकू से छेद किया, उसे पत्र के द्वारा समाचार मिला। रमेश को प्रधानाचार्य द्वारा बुलाया गया। इसकी पहचान के लिए वाक्य की क्रिया के साथ किससे लगाकर प्रश्न करने पर जो उत्तर आता है वही करण कारक होता है। जैसे गीता ने किससे छेद किया, चाकू से करण कारक। चार, संप्रदान कारक को के लिए। संप्रदान का अर्थ है किसी को कुछ देना या प्रदान करना। वाक्य में कर्ता जिसके लिए क्रिया करता है या जिसे कुछ देता है उसे संप्रदान कारक कहते हैं। जैसे मोहन गरीबों को खाना देता है। मैं पिताजी के लिए दवा लाया हूँ। डॉक्टर ने मरीज के लिए दवा लिखी। भिखारियों को कंबल दिए गए। ध्यान दें, को परसर्ग का प्रयोग कर्मकारक और संप्रदान कारक दोनों में होता है। कर्मकारक में को अर्थ में होता है, जबकि संप्रदान कारक में को के अर्थ में। जैसे मैं राम को पत्र लिखूंगा, कर्मकारक। मैं कपड़े गरीबों को दूंगा, संप्रदान कारक। पाँच, अपादान कारक से पृथकता। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से अलग होने का भाव प्रकट हो वहाँ अपादान कारक होता है। इसका परसर्ग से होता है। जैसे पेड़ से पत्ता गिरता है, वह घोड़े से गिर पड़ा। गंगा हिमालय से निकलती है, मोहन साइकिल से गिर पड़ा। ध्यान दें, से परसर्ग का प्रयोग करण कारक तथा अपादान कारक दोनों में होता है, पर दोनों स्थितियों में अंतर है। करण कारक में से साधन के रूप में तथा संप्रदान कारक में से अलग के रूप में होता है। छह, संबंध कारक का के, की, रा, रे, री। वाक्य में संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के दूसरे व्यक्ति वस्तु के साथ जाना जाए उसे संबंध कारक कहते हैं। इसके परसर्ग हैं का, के, की, रा, रे, री। जैसे वह राम का भाई है, वह शशि की बहन है, तुम्हारा घर सुंदर है, मेरा भाई, तुम्हारी बहन आ रहे हैं। सात, अधिकरण कारक में पर अधिकरण अर्थात आधार। संज्ञा सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया होने के आधार का बोध हो उसे अधिकरण कारक कहते हैं। इसके परसर्ग है में पर। जैसे थैले में फल है, पुस्तक मेज पर है, चूल्हे पर दूध रखा है।
तालाब में कमल खिल रहे हैं। कभी कभी अधिकरण कारक में परसर्ग का लोप भी हो जाता है, जैसे बगीचे के किनारे छायादार वृक्ष लगे हैं, किनारे पर बच्चे घर हैं, घर में। आठ संबोधन कारक है अरे ओ। संज्ञा या सर्वनाम का वह रूप जिससे किसी को बुलाने या पुकारने का बोध हो, उसे संबोधन कारक कहते हैं। इसके परसर्ग हैं हे, अरे, ओ आदि जैसे हे भगवान मैं क्या करूं, अरे मोहन इधर आना, ओ लड़के जरा सुनना। कारक तालिका क्र संकारक पहचान परिभाषा कारक चिन्ह परसर्ग उदाहरण। एक कर्ता क्रिया को करने वाला। ने शून्य शून्य सचिन ने पुस्तक पढ़ी, सचिन चला गया। दो कर्म जिस पर क्रिया का फल या प्रभाव पड़े। को शून्य शून्य मैं साक्षी को बुलाऊंगा, वह पत्र लिखेगा। तीन कारण जिस साधन से क्रिया की जाए, से के द्वारा। मैं पेंसिल से चित्र बनाता हूँ, उसे तार द्वारा सूचित करो। चार संप्रदान जिसके लिए कुछ किया दिया जाए, को के लिए गरीबों को खाना दो, मैं माताजी के लिए दवा लाया हूँ। पाँच अपादान जिससे अलगाव पृथकता का भाव प्रकट हो, से पृथकता। वह घोड़े से गिर पड़ा, गंगा हिमालय से निकलती है। छह संबंध क्रिया से भिन्न किसी अन्य पद से संबंध सूचित करने वाला। का, के, की, रा, रे, री। राम का भाई, मोहन के बच्चे, राशि की बहन, तुम्हारा भाई, मेरे मित्र, तुम्हारी बहन। सात अधिकरण जो क्रिया का आधार हो। में पर बैग में किताबें हैं, मेज पर पुस्तक रखी है। आठ संबोधन जिसे पुकारा जाए। हे अरे, हे ईश्वर रक्षा करो, अरे कृष्ण कब आए। आपने पढ़ा और समझा। कारक का अर्थ है क्रिया को करने वाला। वाक्य में क्रिया तथा संज्ञा सर्वनाम के बीच संबंध को कारक कहते हैं। कारक के कुल आठ भेद हैं। कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, संबंध, अपादान, अधिकरण और संबोधन। कर्ता कारक और कर्म कारक परसर्ग सहित तथा परसर्ग रहित दोनों रूपों में प्रयोग होते हैं। से परसर्ग का प्रयोग करण कारक और अपादान कारक दोनों में होता है। करण कारक में साधन और अपादान कारक में पृथकता।